स्वागत है आप सभी का Roshan Sah studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12th क्लास पॉलिटिकल साइंस का एक चैप्टर है जिसका नाम है satta ke naye Kendra। इसमें हम बात करने वाले हैं आज SAARC के बारे में, जो कि एक क्षेत्रीय संगठन है। इससे पहले हमने लगभग यूरोपीय संघ के बारे में, आसियान के बारे में और ब्रिक्स जो है क्षेत्रीय संगठन है और कुछ देश जैसे कि हमने इजराइल और चाइना की बात हमने कर ली है। आज हम एक और क्षेत्रीय संगठन की बात करने वाले हैं जिसका नाम है SAARC। SAARC यानी कि South Asia Association for Regional Cooperation, है ना। इसको हम हिंदी में बोलते हैं दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसमें कुल मिला के वैसे आठ देश है। अभी इस समय की हम बात करें तो आठ, शुरू में इसमें सात देश ही थे, अभी आठ देश है। अब आठ देश कौन से हैं यहाँ पे देखिए, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, ठीक है, मालदीव्स, आपका नेपाल, ये आपका पाकिस्तान हो गया और ये आपका श्रीलंका हो गया। ये आठ देशों का एक संगठन है। अब एक बार हम क्या करते हैं, वर्ल्ड के मैप को देख लेते हैं। वर्ल्ड के मैप के अंतर्गत हम क्या करने वाले हैं, इसको हम समझने वाले हैं। वर्ल्ड के मैप को देखने से पहले हम क्या करते हैं, ये देख लेते हैं कि भाई आज की इस वीडियो में आपको SAARC के बारे में क्या कुछ समझने को मिलने वाला है, SAARC के बारे में आप क्या चीज़ें जानने वाले हैं आज की वीडियो में। तो देखिए, आज की इस वीडियो में आप SAARC के बारे में जान जाएगी भाई SAARC की स्थापना कैसे हुई है, है ना, इसकी स्थापना के बारे में आप जानेंगे। SAARC का उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य से इसकी स्थापना की गई थी, SAARC की उपलब्धियों के बारे में आप जानेंगे, भारत के लिए SAARC क्यों महत्वपूर्ण है और आखिर में SAARC की चुनौती क्या है, यानी कि इसके सामने समस्याएं क्या है, उन सारी चीज़ों को हम समझने वाले हैं। ठीक है, तो ये कुल मिला के लगभग पांच टॉपिक आज की इस वीडियो में आपको समझने को मिल जाएगा। चलिए अब हम वर्ल्ड के मैप के अंतर्गत क्या करते हैं, SAARC के देशों को समझने की कोशिश करते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पे आप वर्ल्ड के मैप को देख पा रहे होंगे, ठीक है, ये वर्ल्ड का मैप है और यहाँ पे हम साउथ एशिया में आ चुके हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि हमने आसियान की बात की थी, तो आसियान में हम उन देशों को शामिल करते हैं जो कि साउथ एशिया में भी है और पूर्वी एशिया में भी है, इसलिए तो हम दक्षिणी पूर्वी एशिया बोलते हैं उसको। दक्षिणी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन है आसियान, जिसमें आपको पता है इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस वगैरह जो है वो सारे देश शामिल है, थाईलैंड है ना, म्यांमार वगैरह शामिल है। लेकिन दूसरी तरफ हम जब साउथ एशिया की बात करते हैं तो साउथ एशिया का जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये ठीक है, ये पूरा साउथ एशिया में आ जाता है। जैसे कि साउथ एशिया में हम कुल मिला के जैसे हम देश के लोकेशन की बात करें तो आठ देश के, के लोकेशन को हम यहाँ पे देखने वाले हैं। जिसमें सबसे पहले आपको ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा अफगानिस्तान, ये नीचे आपको पाकिस्तान, ये अपना सबसे प्यारा भारत है ना, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में इन देशों में सबसे बड़ा भारत ही है। नीचे श्रीलंका, यहाँ पे मालदीव भी है भाई, यहाँ पे मालदीव यहाँ पे दिखाया नहीं गया, लेकिन मालदीव का नक्शा आपका यहाँ नीचे, नीचे की तरफ इस जगह पे दिखाते हैं, ठीक है। और ऊपर आपको नेपाल दिख रहा होगा और ऊपर आपका भूटान और इधर आपका बांग्लादेश। तो ये आठ देश है जो कि दक्षिण एशिया में, दक्षिण एशिया जो आपका क्षेत्रीय सहयोग संगठन है उसमें शामिल किया जाता है।
सो वैसे यहाँ पे हम सबसे पहले SAARC की स्थापना के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि आपको मैं बता देना चाहूँगा कि जो SAARC की स्थापना है वो 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था, ठीक है। और कहाँ पे, तो ढाका, ढाका घोषणा पत्र पे इसको हस्ताक्षर करके कहीं ना कहीं इसकी स्थापना की गई थी। और ढाका आपको पता है कि जो है वो बांग्लादेश की राजधानी है, है ना। इसकी स्थापना के समय इसमें कुल मिलाकर सात देश थे, जिसमें भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और मालदीव और श्रीलंका शामिल था। लेकिन 2007 में अफगानिस्तान को आठवें सदस्य के रूप में इसमें शामिल किया गया था, ठीक है। कब शामिल किया गया? 2007 में अफगानिस्तान को शामिल किया गया था। अब इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर की हम बात करें तो इसका जो मुख्यालय है वो काठमांडू नेपाल में है ना। नेपाल की राजधानी है काठमांडू, वहाँ पे इसका मुख्यालय है। तो ये तो स्थापना के बारे में सारी चीज़ें आप याद रख लें भाई, ज़्यादा कुछ जानने की जरूरत नहीं, बस इतना आप जान लें काफ़ी है। अब हम SAARC के उद्देश्य की बात कर लेते हैं कि भाई ये जो SAARC जो संगठन बनाया गया है इसको बनाए जाने के पीछे प्रमुख उद्देश्य क्या है। देखिए तो SAARC को बनाए जाने का बनाए जाने के पीछे सबसे पहला उद्देश्य यह है कि दक्षिण एशिया के जो लोग हैं, है ना, उनके कल्याण को बढ़ावा दिया जा सके, उनके जीवन की गुणवत्ता को सुधारा जा सके, उनको एक अच्छी बेहतर ज़िंदगी दी जा सके, इसलिए इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। इसके अलावा दूसरा पॉइंट आप बता सकते हैं कि भाई इस क्षेत्र के आर्थिक विकास के लिए, सामाजिक विकास के लिए, सांस्कृतिक विकास के लिए, ताकि ये जो ये सभी विकास के लक्ष्य है उसको तेज़ी से प्राप्त किया जा सके, है ना। और इसके अलावा लोगों की जो आकांक्षाएं हैं, उनकी जो क्षमताएं हैं, उनको सही अवसर मिल सके, उनकी क्षमताओं को क्या किया जा सके, आंक आंका जा सके, उनकी क्षमताओं का पता लगाया जा सके, इसके लिए भी ये जो SAARC है इसकी स्थापना की गई थी। इसके अलावा दक्षिण एशिया के जो देश है उनके बीच मध्य जो भी सामूहिक आत्मनिर्भरता है उसको बढ़ावा दिया जा सके और उसे मजबूत किया जा सके। आत्मनिर्भरता का मतलब है कि सभी देशों को कहीं ना कहीं आ, सभी देशों को कहीं ना कहीं अपने ऊपर निर्भर बनाया जाए, अपने ऊपर निर्भर रहे, इसलिए भी SAARC की स्थापना की गई थी, ठीक है। इसके अलावा अगला पॉइंट हम बता सकते हैं कि एक दूसरे की समस्याओं का मूल्यांकन, आपसी विश्वास और समझ को बढ़ावा देना, है ना। एक दूसरे की जो समस्या है उसका आपस में मिलकर क्या करें, मूल्यांकन करें, विश्लेषण करें उसका, है ना, और जो भी समझ है, मतलब आपसी समझ है उसको बढ़ाया जा सके। उसके बाद अगला पॉइंट हम बता सकते हैं कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, ठीक है, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तकनीकी एवं वैज्ञानिक क्षेत्रों में आपसी सहयोग एवं सक्रिय भागी भागीदारी को प्रोत्साहित करना। जो भी आपस में जो देश है वो क्या कर सके, आर्थिक मामले में, सामाजिक मामले में, सांस्कृतिक मामले में और तकनीकी मामले में तथा जो भी वैज्ञानिक मामले हैं उन सभी चीज़ों में क्या कर सके, एक दूसरे को सपोर्ट कर सके, एक दूसरे को सहयोग कर सके, इसलिए भी ये SAARC जो संगठन है इसको बनाया गया। इसके अलावा जो अन्य विकासशील देश है, क्योंकि आपको पता है कि जो SAARC है इसमें ज़्यादातर जो सदस्य शामिल है वो विकासशील देश है, है ना, विकासशील देश है इसमें। तो अन्य जो दूसरे विकासशील देश है उनके उनके साथ भी क्या करे, एक तरीके से सहयोग को मजबूत बनाया जा सके। जो भी विकासशील देश है उनके साथ अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए संगठन बनाया गया। इसके अलावा समान हितों के मामले में जो भी अंतर्राष्ट्रीय मंच है, पर आपसी सहयोग को मजबूत बनाना, मतलब कि जहाँ पे सभी देशों के समान हित हो, होते होंगे, फ़ायदे मिलते होंगे, उन जो भी ऐसे अंतर्राष्ट्रीय मंच है वहाँ पे क्या कर सके, इन सभी देशों को एक तरीके से मजबूत बनाया जा सके, आपस आपस में एक दूसरे की सहयोग कर सके वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में, इसलिए भी इसको स्थापित किया गया था। आखिरी पॉइंट देख लेते हैं भाई। आखिरी पॉइंट है जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय संगठनों के साथ समान उद्देश्यों एवं लक्ष्यों के साथ सहयोग करना। जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन यू एन ओ है ना, संयुक्त राष्ट्र संघ की हम बात कर सकते हैं। तो ऊपर वाले पॉइंट में मैंने आपको बताया कि भाई जो ये ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ना, वहाँ पे क्या कर सके, एक दूसरे को सहयोग कर सके, इसलिए बनाया गया। इसके अलावा जो क्षेत्रीय संगठन है उनके साथ भी मिलके काम कर सके और उनके साथ जो भी मिलके काम करेंगे और उद्देश्य, जो भी समान उद्देश्य होंगे ना, उसको प्राप्त करने के लिए आपस में क्या कर सके, सहयोग कर सके, इसके लिए भी इसकी स्थापना की गई। जैसे क्षेत्रीय संगठन में आपको पता है यूरोपीय संघ हो गया या फिर आसियान हो गया, उनके साथ भी जो दक्षिण एशिया है, मतलब दक्षिण एशियाई जो देशों का जो संगठन है, ये आपस में अच्छे सहयोगात्मक संबंध बना के व्यापार करना चाहते हैं या फिर एक दूसरे के सहयोग में विकास में सहयोग करना चाहते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स आप इसके उद्देश्य में बता सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं SAARC की उपलब्धियों की, ठीक है। तो SAARC की उपलब्धियों की हम बात करें तो SAARC ने क्या किया, मुक्त व्यापार क्षेत्र का निर्माण किया है, ठीक है। मुक्त व्यापार क्षेत्र के निर्माण करने के लिए दो तीन समझौते हुए हैं, उसकी हम आगे बात करने वाले हैं। तो वैश्विक क्षेत्र में अगर हम SAARC की बात करें तो भाई एक नया संगठन है। SAARC के सदस्य देशों ने क्या किया, एक मुक्त व्यापार क्षेत्र स्थापित किया है, यानी कि फ्री ट्रेड एरिया की स्थापना की है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होगा, इन देशों के बीच में जो व्यापार है वो बढ़ जाएगा, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ेगा। जिसके अंतर्गत एक तो भाई साप्टा और साप्टा, आपको दो चीज़ें समझना होगा, S A P T A, ये तो हो गया साप्टा है ना, और एक है आपका S A F T A, SAFTA है ना। साप्टा और साफ्टा, ये दो चीज़ आपको समझना है, ठीक है। तो ये जो साप्टा है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि South Asia preferential tray, trading agreement है ना, ये जो है वो वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में SAARC के सदस्य देशों ने क्या किया था, व्यापार को प्रोत्साहित करने के लिए कहीं ना कहीं इसको बढ़ावा दिया था। यानी कि जो व्यापार के ऊपर जो बाधाएं लगी हुई है ना, उन बाधाओं को क्या करना है, हटाना है इसके माध्यम से, साप्टा के माध्यम से, ठीक है। उसके बाद एक और समझौता हुआ था, एक और एग्रीमेंट है, उसकी हम बात कर लेते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, साप्टा बोलते हैं ना, साफ्टा बोलेंगे एक तरीके से, S A F T A, SAFTA. तो ये क्या है, ये एक तरीके से मुक्त व्यापार समझौता था, है ना। यहाँ पे लिखा भी है मुक्त व्यापार समझौता, जो क्या था एक तरीके से जो भी आ, मतलब साउथ एशिया के जो भी देश है उसमें सूचना प्रौद्योगिकी जैसी जो सेवाएं है उसको छोड़कर जितनी भी वस्तुओं का व्यापार होगा ना, है ना। वस्तुओं के व्यापार पे कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, बिना सीमा शुल्क किए एक तरीके से, और वस्तु जो भी वस्तु है उनका आयात निर्यात व्यापार हो सकता है। ये 2016 तक किया गया था कि 2016 तक जितने भी व्यापार होंगे उनमें क्या होगा, सीमा शुल्क को बहुत कम कर दिया जाएगा, बहुत हद तक सीमित कर दिया जाएगा, इसलिए ये समझौता हुआ था, ठीक है। तो आप साप्टा और साप्टा को समझ गए होंगे। इसके अलावा SAARC ने क्या किया है, SAARC विश्वविद्यालय की स्थापना भी की है, है ना। SAARC विश्वविद्यालय की स्थापना भारत में किया गया। इसके अलावा पाकिस्तान में फूड बैंक है, है ना, और ऊर्जा भंडार की भी स्थापना पाकिस्तान में की गई है। तो ये SAARC की एक और उपलब्धि में आप बता सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आप SAARC की उपलब्धि में बताएंगे। अब बात करते हैं भारत के लिए SAARC के देश क्यों महत्वपूर्ण है, इनका क्या महत्व है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करें कि भाई चाइना की हम सबसे महत्वपूर्ण परियोजना की हम बात कर लेते हैं, जिसका नाम है one belt and one road कार्यक्रम। इसका भारत क्या कर सकता है, विरोध कर सकता है। इस, इस परियोजना के अंतर्गत क्या है कि जो चाइना है ना, वो एशिया, यूरोप और पूरे मतलब जो अफ्रीका है उन सभी देशों में क्या करना चाहता है, रेल मार्ग और सड़क मार्ग के माध्यम से सबको जोड़ना चाहता है आपस में। तो इस परियोजना का भारत क्या कर सकता है, इन सभी देशों को, एशिया के सभी देशों को, दक्षिण एशिया के जो देश हैं उनको आपस में लेकर आकर्षित करके इस परियोजना का विरोध कर सकता है। इसके अलावा भाई ये SAARC के जो देश है वो क्या कर सकते हैं, आप, आपसी विश्वास को बढ़ावा दे सकते हैं, आपस में शांति की स्थापना में भी सहयोग कर सकते हैं। इसके अलावा वैश्विक नेतृत्व की भूमिका निभा सकते हैं सारे देश, जिसमें से भारत इन सभी देशों को क्या कर सकता है, आ, अपने सपोर्ट में ला सकता है, अपने नेतृत्व में लाकर एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या कर सकता है, अपने नेतृत्व की नेतृत्व का प्रदर्शन कर सकता है कि हाँ भाई ये सारे जो देश है SAARC के वो हम हमें सपोर्ट करते हैं, हमारे साथ रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें भारत के लिए फ़ायदेमंद रहने वाली है, है ना। उसके अलावा हम बात कर लेते हैं भाई SAARC की प्रमुख चुनौतियाँ क्या है। देखिए SAARC की सबसे प्रमुख चुनौती तो यह है कि भाई इसकी बैठकें जो है वो बहुत कम होती है, है ना। जाहिर सी बात है कि जब मीटिंग नहीं होंगी, जब आ, आ, इनका आ, आ, नेता जो लोग है वो मिलेंगे नहीं, तो समस्याओं पे कैसे विचार विमर्श कर पाएंगे। तो सम्मेलन होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा साप्टा की हम बात कर लेते हैं भाई साप्टा का जो क्रियान्वयन है वो भी संतोषजनक नहीं रहा है, मतलब ये अच्छे से काम नहीं कर पा रहे। और आपको पता है कि मुक्त व्यापार के इस समझौते ने क्या है किया है, एक तरीके से प्रौद्योगिकी जैसी चीज़ों का जो भी व्यापार है वो नहीं हो रहा है, केवल वस्तुओं का व्यापार हो पाता है, है ना। तो ये इसकी एक सीमा हो गई। इसके अलावा भारत और पाकिस्तान की हम बात करें तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो संबंध है वो भी हमेशा अच्छा नहीं रहता है, तनातनी इनके बीच में बनी रहती है, संघर्ष होता रहता है, है ना। तो ये भी कहीं ना कहीं SAARC के लिए एक चुनौती वाली बात है। तो ये सारी चीज़ें आप SAARC के चुनौती में बता देंगे। सो दोस्तों ये SAARC का जो टॉपिक था उसमें जो भी टॉपिक आपको समझाने थे, जो भी पॉइंट्स आपको बताने थे वो मैंने बता दिया है। बाकी आपको किसी भी टॉपिक में दिक्कत है आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं। और यार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।